लड़का अमीर है ना, लड़की सुंदर है ना, बस दो चीजें देखी और शादी हो गई। दोस्तों, हमारे कल्चर में कितना सिंपल है शादी करना, कोई दिक्कत ही नहीं है, सोचने की जरूरत ही नहीं है। लड़के ने सुंदरता देखनी है, लड़की ने पैसा देखना है, डील डन। और शुरुआत हो जाती है चार दिन के हनीमून और पूरे जीवन के कॉम्प्रोमाइज की। दोस्तों, शादी ऐसे नहीं होती। बहुत बड़ा डिसीजन है आपकी लाइफ का, पूरी जिंदगी उस पर निर्भर करती है। लोग कहते हैं शादी तो क्या है, करियर मेन है, बाकी चीजें मेन है। मैं कहता हूं शादी ही मेन है। पूरे जीवन का हर पल एक इंसान के साथ बिताओगे वो मेन नहीं है। चुटकियों में डिसीजन ले लोगे। आज के जमाने में ऐसे डिसीजन जल्दबाजी में बिना सोचे लेना बहुत बड़ी बेवकूफी है। दोस्तों, आज मैं आपको कुछ ऐसे पॉइंट्स बताऊंगा, जब भी आप लड़का या लड़की अपने लिए देखते हो, चाहे आप रिलेशनशिप में आना चाहते हो, चाहे आप शादी के लिए अरेंज मैरिज के लिए देख रहे हो, अल्टीमेटली आपने उनको अपना पार्टनर बनाना है। कुछ ऐसी क्वालिटीज, कुछ ऐसी कंडीशंस, कुछ ऐसी चीजें मैं आपको बताऊंगा जो बहुत इंपॉर्टेंट है देखने के लिए अपने LIFE PARTNER को सिलेक्ट करने के लिए। सबसे पहली बात तो मैं ये कहूंगा, जो लोग पैसे को क्राइटेरिया बनाते हैं ना, उन लोगों के अंदर बहुत बड़ी कमी है। वो ये अज्यूम कर रहे हैं कि लड़का लड़की को कमा के खिलाएगा। दोस्तों, ये 21वीं सदी है, कमा के खिलाएगा का कॉन्सेप्ट तो है ही नहीं। आपकी लड़की भी कमा के खिलाएगी, उसका हस्बैंड भी उसको कमा के खिलाएगा, दोनों इंडिपेंडेंट बनेंगे। अब वो जमाने चले गए, एक पार्टनर दब रहा है, एक पार्टनर दबा रहा है, एक पार्टनर घर संभाल रहा है, एक पार्टनर बाहर संभाल रहा है। अच्छी तो बहुत लगती है, आपके माँ बाप ने ऐसी लाइफ जी होगी, देख के अच्छा तो बहुत लगता है, कितने खुश हैं, लेकिन अक्सर ऐसी शादियों में एक इंसान को बहुत कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है, उसमें भी अक्सर वाइफ को ही करना पड़ता है। पैसा बहुत पावरफुल चीज है, जिसके हाथ में पैसा होता है ना, राजा तो वही होता है। वो जब चाहे दूसरे पार्टनर को दबा सकता है, मिसयूज कर सकता है, उनकी आकांक्षाओं को, उनकी ख्वाहिशों को कुचल सकता है, या मन करे तो पूरी करे, मन करे तो ना पूरी करे। तो अपने जीवन की लगाम दूसरे के हाथ में तो देनी नहीं, तो दोनों पार्टनरों ने इंडिपेंडेंट होना है। इसमें यह नहीं है कि लड़की अगर एक लाख रुपए महीना कमा रही है, लड़का पचास हजार कमा रहा है, तो लड़की मना कर देगी, मेरे स्टैंडर्ड का नहीं है। अरे तुम्हें क्या स्टैंडर्ड का करना है, एक लाख तुम कमा रहे हो, पचास हजार वो कमा रहा है, मिलकर डेढ़ लाख कमाओ, ऐश करो। ये सोच भी खराब है। तो पहला क्राइटेरिया जो लोग पैसे का देखते हैं वो तो आपने देखना ही नहीं। आप ये देखो कि दूसरा इंसान जो जॉब कर रहा है, जो काम कर रहा है, उसकी आपके साथ कितनी कंपैटिबिलिटी है। पता चले किसी इंसान का 24 घंटे बाहर रहने का काम हो, अक्सर बाहर ही रहता हो, या बहुत ज्यादा ट्रैवलिंग हो, और आपको अकेले में घुटन होती है, अकेले में परेशानी होती है, या आपको ट्रैवलिंग करना अच्छा नहीं लगता, या आपकी जॉब आपको अलाउ नहीं करती, तो यहां आ गया एक major contradiction, major problem. Rethink कर लेना।
आप डॉक्टर हो, टाइम बे टाइम आपको हॉस्पिटल भी जाना पड़ेगा, इमरजेंसी भी देखनी पड़ेगी। अपना हस्बैंड या वाइफ उस हिसाब से ढूंढो। दोस्तों, जो सबसे इंपॉर्टेंट रिक्वायरमेंट है वो है कि दूसरा इंसान आपके एम्बिशंस को, आपकी आकांक्षाओं को, आपके वे ऑफ लाइफ को समझे, अप्रिशिएट करे और कॉम्प्रोमाइज करने को तैयार हो। जो लोग छुपा के शादी करते हैं वो बहुत बड़े बेवकूफ होते हैं। छह महीने छुपाओगे, साठ साल भुगतोगे। क्लियर अपनी बात रखो सामने। आप लड़की हो, आपको अपने करियर में इंटरेस्ट है, आगे बढ़ना है, क्लियर बोलो मुझे अपने करियर में इंटरेस्ट है, मैं पढ़ाई भी करूंगी, मेहनत भी करूंगी, आगे बढ़ूंगी। आप एक लड़के हो, आपको आगे चल के बिजनेस करना है, रिस्क लेना है, क्लियर बोल दो मैं आगे चल के बिजनेस करना चाहता हूं, रिस्क लूंगा लाइफ में। आपका फ्रेंड सर्कल बहुत बड़ा है, दूसरा बंदा इंट्रोवर्ट है, क्लियर बता दो कि मेरा फ्रेंड सर्कल बड़ा है, मैं उनको छोड़ नहीं सकता। आप ड्रिंक करते हो, अब मैं ये नहीं कह रहा कि ड्रिंकिंग करना सही है गलत है, लेकिन अगर आप ड्रिंक करते हो, आपका हैबिट है, चाहे कभी कभार करते हो चाहे रेगुलर करते हो, छुपाओ मत। क्लियर बोलो कि हाँ जी मैं ड्रिंक करता हूं, हाँ जी मैं ड्रिंक करती हूं, पहले से ही क्लियर बोल दो। आप बच्चा पैदा करने में इंटरेस्टेड नहीं हो, क्लियर बोल दो। पांच साल या दस साल तक बच्चा पैदा नहीं करना, वो भी क्लियर बोल दो। क्रिटिकल रिक्वायरमेंट्स क्लियर दूसरे इंसान को बता दो और फिर ये देख लो कि वो इंसान अग्री कर रहा है नहीं कर रहा है। सबसे जरूरी ये चीज है, वो आपसे कंपैटिबल होना चाहिए, उसकी सोच और आपकी सोच मिलनी चाहिए और वो आपकी क्रिटिकल रिक्वायरमेंट्स को एक्सेप्ट कर ले ताकि आगे चल के प्रॉब्लम ना हो। सबसे जरूरी चीज ये है। तीसरा पॉइंट आता है सबसे जरूरी, एक इंसान का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग कैसा है, वे ऑफ लाइफ कैसा है। कई लोग होते हैं बहुत कंजूसी से जीवन व्यतीत करते हैं, कितना भी पैसा आ जाए सब जोड़ लेंगे, गाड़ी खरीदेंगे सबसे सस्ते वाली या खरीदेंगे ही नहीं, होटल की जगह धर्मशाला में ठहरेंगे, रेस्टोरेंट की जगह ठेले पे खाएंगे। ये अपना जीने का तरीका है। ऐसा नहीं कि पैसा कम है, ज्यादा पैसे वाले भी कई बार ऐसे रहते हैं और कम पैसे वाले भी कई बार लेविश लाइफस्टाइल जीते हैं। अगर आपको एक लेविश लाइफस्टाइल जीने की आदत है, लाइफ को एंजॉय करना चाहते हो, पैसा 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 जोड़ना नहीं चाहते, जो आया है खर्च करना चाहते हो, इज्जत से रहते हो, स्टैंडर्ड की चीजें खरीदते हो, पता चले आप तो खुल के खर्च करते हो और कंजूस के साथ फंस गए, वो आपको भी रोकेगा, आप उसको जीने नहीं दोगे। वे ऑफ लाइफ भी चेक करो कि कौन इंसान कैसे जी रहा है अपने जीवन को। पता चले एक इंसान अपने रिश्तेदारों से बहुत ज्यादा कनेक्टेड हो और आपको सिर्फ मी टाइम चाहिए, आपके साथ ही सारा टाइम स्पेंड करें। वे ऑफ लाइफ चेक करना बहुत जरूरी है। तीसरी बात आती है कि इंसान का स्वभाव कैसा है, और इसके साथ सबसे जरूरी बात यह है कि स्वभाव को आप एक या दो मीटिंग में जज भी नहीं कर सकते।
पहली कुछ मीटिंग में हर इंसान चाहे अनचाहे थोड़ा फेक ही होता है। पर्सनैलिटी पे एक और मास्क ऐड कर लेता है। पर्सनैलिटी तो खुद में ही एक मास्क होती है, उसके ऊपर एक आध मास्क और चढ़ा लेते हैं, फिल्टर चढ़ा लेते हैं, मैं अच्छा हूं। तो एक दो मीटिंग में स्वभाव को जज करना बहुत मुश्किल है। आपने ये देखना है कि उस इंसान का नेचर सही है या नहीं है। अब कोई इंसान पहले ही मीटिंग में एटीट्यूड लेके आ रहा है, अलग ही स्टाइल, एटीट्यूड, ढंग से बात नहीं करेंगे, कोई नमस्ते नहीं, क्या करेगा वो आगे? डाउन टू अर्थ बन जाएगा? नहीं बनेगा। हमेशा आपको पूरी जिंदगी एटीट्यूड दिखाएगा। और ऐसे लोगों को पैसा भी नहीं चाहिए एटीट्यूड दिखाने के लिए, उनमें एक एटीट्यूड होता है। आप परेशान आ जाओगे। उनके स्वभाव को जज करो, और जज करना कांस्टेंट प्रोसेस है, लगातार कुछ महीने जज करो। अगर आपने डिसीजन ले भी लिया है, उनको सिलेक्ट कर भी लिया है, तो भी कोई शादी नहीं हुई है, शादी में टाइम है, तब तक उनके स्वभाव को जज करो, ऑब्जर्व करो। हर इंसान की जिंदगी में, हर इंसान के स्वभाव में कुछ मेजर डिफेक्ट्स होते हैं। कोई एक स्क्रू ढीला होता है, कोई इंसान बहुत एंग्शियस होता है, किसी की ईगो आसमान पे होती है, कोई इंसान अंडर कॉन्फिडेंट होता है, किसी इंसान को गुस्सा बहुत ज्यादा आता है, कोई इंसान बिल्कुल इंडिफरेंट होता है। आप I love you I love you करते रहोगे, वो जवाब ही नहीं देंगे, कभी आपसे प्यार से बात ही नहीं करेंगे, हालांकि प्यार करते होंगे। अब वो चीज आपको लॉन्ग टर्म में बहुत बॉदर करेगी। तो शुरुआत में ही ऐसे किसी क्रिटिकल डिफेक्ट को ऑब्जर्व कर लेना। अच्छा, डिफेक्ट है तो एडजस्ट करना पड़ेगा, हर इंसान में डिफेक्ट होता है, ऐसा नहीं कि कोई इंसान परफेक्ट होता है, सब में डिफेक्ट होते हैं। लेकिन आपने देखना है कि वो डिफेक्ट आपको कितना बॉदर कर रहा है, आप उस डिफेक्ट से एडजस्ट कर पाओगे, उसकी रिस्पेक्ट कर पाओगे या नहीं। कई बार हमें एक चीज से बहुत नफरत होती है, वो चीज उनमें ना हो, ये ऑब्जर्व कर लेना। अब मैं आता हूं लुक्स पे। अगर आप एक परफेक्टली ब्यूटीफुल इंसान को या हैंडसम इंसान को तलाश रहे हो ना, आप एक बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। ये कोई मॉरल गलती नहीं कर रहे आप, ये एक लॉजिकल गलती कर रहे हो। दोस्तों, जो सुंदरता होती है ना, अट्रैक्शन होता है, ये चार दिन की बीमारी होती है। कोई भी चीज बहुत सुंदर भी होगी, आपको लगती भी होगी सुंदर, और उसके साथ आप बहुत ज्यादा टाइम स्पेंड कर लोगे, या कोई इंसान है, जितना आप उसके साथ टाइम स्पेंड करोगे उतनी ही उनकी सुंदरता आपकी नजरों में फेड होती चली जाएगी। वो आपको ऑर्डिनरी लगने लगेंगे, नॉर्मल लगने लगेंगे। और अगर आप सिर्फ सुंदरता की वजह से उनसे अट्रैक्ट हुए थे और जब वो सुंदरता आपकी नजरों में फेड हो जाएगी तो आपको उनकी बाकी प्रॉब्लम्स नजर आने लगेंगी जो पहले आपने इग्नोर कर दी थी खाली सुंदरता के लिए। समझ रहे हो ना मेरी बात को? सिर्फ सुंदरता को प्रायोरिटी नहीं देनी। मैं ये नहीं कह रहा कि कोई इंसान आपको बिल्कुल ही पसंद नहीं आ रहा है तो उससे शादी कर लो, ऐसा भी मत करना, दुखी रहोगे। लेकिन सिर्फ अति सुंदर अति स्मार्ट इंसान चाहिए तो वो भी बेवकूफी है। मैं आपको लिख के दे रहा हूं, शादी के कुछ साल बाद सिर्फ नेचर काम आएगा, सुंदरता काम नहीं आएगी।
कितना ही सुंदर इंसान होगा वो आपको नॉर्मल लगने लगेगा, सिर्फ उसका नेचर, उससे आपकी कंपैटिबिलिटी, आप लोगों का रिश्ता वो काम आएगा। वो अच्छा नहीं होगा तो कितना ही सुंदर इंसान होगा, आप उसको छोड़ना चाहोगे। दोस्तों एक चीज और ऐड करूंगा एंड में, शायद पहले ऐड कर सकता था, इग्नोर कर दी या भूल गया। आपको यह देखना है कि उस इंसान के ख्यालात कैसे हैं, सोच कैसी है। कई लोग होते हैं आज वो 21वीं सदी में जिंदा है तो भी उनकी 17वीं सदी वाली सोच है। वो आप पे शक करेंगे, आप लड़की हो, घर से बाहर जा रही हो, अरे यार ये किसी के साथ भाग ना जाए, या लड़का काम पे जा रहा है, ये अपने कलीग के साथ कोई रिश्ता ना बना ले। कई लोग होते हैं वो चाहते हैं कि औरत आए तो घर में खाली घर वालों की सेवा करती रहे और उसका कोई काम नहीं होना चाहिए, उसकी प्रायोरिटी होनी चाहिए घर वालों की सेवा, और उसके माँ बाप मेरे नौकर हैं, उनके लिए तो मैं भगवान होना चाहिए। यह लड़की है, वो चाहती है कि इस इंसान का बस अपने रिश्तेदारों से सारा नाता टूट जाए, सिर्फ मैं हूं, मेरे रिश्तेदार हैं। इसका कोई पहले अफेयर तो नहीं था, किसी से कोई रिश्ता तो नहीं था, अपवित्र हो गए तो अगर रिश्ता था तो इम्प्योर है ये। इस टाइप के जो इनसिक्योर, शक्की, छोटी सोच वाले लोग होते हैं ना, उनसे जरूर बचना। ऐसे इंसान से शादी होगी तो समझो बर्बादी ही बर्बादी है। कितने ही अमीर हो, कितने ही सुंदर हो, कितना ही कुछ हो, ऐसे इंसान से शादी करना मतलब बर्बादी करना है। बहुत ज्यादा लंबी हो गई है वीडियो, बहुत सारे और एस्पेक्ट्स डिस्कस कर सकता हूं, लेकिन आज ये कुछ क्रिटिकल बातें मैंने आपको बताई हैं। तो दूसरे इंसान को जब भी आप जज करो, रिश्ता बनाना चाहो, शादी करना चाहो, इन चीजों पे थोड़ा ध्यान देना। All the best.